प्रेंजु में साहलु आप सभी का बहुत बहुत सवागत है मेरे चैनल गारेन गैलवी में कोटन की किसी भी विराइटी को आ पकेनी से लगा सकते हैं, हुआज भी आसानी सी जो प्लांट है के हैं क्टिन रगजाता है बखतन में बहुत सारी variety आती है च्छेंट और सभी variety अलग होती है बहुत ही खुपसूरत होते हैं इसके जो पत्ते होते हैं अलग अलग तरह के रिजायन के एक colorful होते हैं तो कोई सभी variety अभी आप लगा लिज़े बहुत ही इक लिए जो कि एक पत्ती से भी ग्रोव हो जाता है लेकिन थोड़ा उसमें टाइम लगता है एक पत्ती से ग्रोव करने में इसे टाइम लगता है इसे अच्छा है कि हम उससे कटिंग से ही ग्रोव करें बहुत ही हाड़ी प्लांट होता है और बहुत ही कम की एद में चलने वाला प्लांट हो बहुत ही कम लगता है जब प्लांट की मिट्टी आपको लगे कि ड्राई हो गई है तब इसमें आप पानी जो है वो दे सकते है और ज्यादा दूप भी इसे नहीं चाहिए होता है बलकि हलकी ब्राइट लाइट में प्लांट रख देंगे तो बहुत ही अच्छे से यह चलता प्रोटन का जो प्लांट होता है आपका कभी खराब नहीं होगा अगर आप इस प्लांट को ला रहे हैं नरसरी से फर्सट गार तो जब भी इसकी मिट्टी बनाए तो इस प्लांट को केवल नॉर्मल मिट्टी में ही नहीं लगाई उसमें थोड़ी से सैंड की मात्रा और की मिटी अच्छी बनाई तो प्लांट आपका हेलडी गरो होता रहेगा तो अब देख सकते हैं यह सारे मेरे क्रोटन के प्लांट है और यह सारे मैंने कटिंग सब्सक्राइब से रहे हैं तो अब अब यह अच्छा टाइम है अगर आप वल्य तो पुष्छुरत और महेंगे प्लांट को फ्री में लगाना चाहते हैं तो इसकी कटिंग लीजिए या इसे लगा लीजिए इस तरह से आपका प्लान्ट एक महने के अंदर फ्री में आपका क्रोटन का प्लांट है। तो रेडी हो जाएगा फिर वाले जो क्रोटन की वराइटी है येलो डॉट वाली इसकी कटिंग तो बहुत ही अराम से लग जाती है कि आप कोई भी ब्रांच ले लिए पतली से पतली ब्रांच भी आप इसकी लग जाएगी उपर से टिपपर से भी आप अगर लेंगे तो बहुत ही असानी से लग जाएगी तो इसकी किसी भी ब्रांच को आप ले लीजिए बहुत ही असानी से आपकी जो कटिंग भी लग कि अब देख सकते हैं कि मैंने क्रोटन प्लान की धेर सरी कटिंग जो है वो रेडी करके रखिए यह तो कर वाला क्रोटन है और यह यह लोड़ वला इसके चोटी चोटी पति आती है बहुत ही खुबसर लगता है जो प्लांट होता है क्रोटन का तो इसमें कुछ नहीं करना फ प्लांट उसे बुसी करना बहुत ही असान है जब यह प्लांट बुसी लगते हैं और पॉट में लगते हैं तो बहुत ही खुबसुरत लगते हैं तो आप देख सकते हैं यह जो प्लांट है मेरा इसे मैंने एक मत इतनी चोटी सी ब्रांच से ही मैंने इसे लगाय था और यह ब्राइटी आप देख रहे हैं ये लो डोट वाला चोटी पतियों वाला तो ये जो प्लांट है इसे ज्यादा पिंच करने की ज़रूत नहीं पड़ती है लेकिन उपर की जो ब्रांच है जब लंबी ज्यादा लंबी लंबी निकलने लगे तो उसे आप उपर से पिंच कर दी है तो आप उपर से इस तरह से पिंच करते जाएए तो बहुत ही अच्छा आपका जो प्लांट है घना घना हो जाएगा आप देख सकते हैं ये वाली क्रोटन की विराइटी है बड़े पतो वाली ये जो विराइटी आप देख रहे हैं उसी का मैंने एक छोटा सा ब्रांच चोटे से पॉट में लगा दिया है ये देख सकते हूंगे तेल का डबा ही है जिसे मैंने इस प्लांट को लगा के रखा है और बहुत ही अच्छा से मेरे प्लांट है ग्रोव हो रहा तो इस तरह के वैस्ट मेटरियल में भी आप प्लांट की कटिंग लगा दीजिए बहुत लाहिए ब्रांच वह निकलेंगे तो इस तरह से हमासे तोड देते हैं तो इस तरह से जब हम उपर पिंच करते जाएंगे तो जो प्लांट है बुसी होता जाए इसे मेना भी कटिंग से सारे बैता बाराइटी आप देख रहे हैं इस अभी मैंने लगा के रखिए तो कैसे अच्छा लगा आपको मेरे क्रोटन प्लान का कलेक्शन अच्छा लगा तो लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को देखने के लिए थाइंक यू फेंड्स